Hello guys, welcome to our YouTube channel on Baal study. आपके अपने यूट्यूब चैनल baal study पे आपका स्वागत है। मैं हूं अभिषेक कुमार, आपका भाई एवं दोस्त। तो भाई एवं दोस्त होने के नाते आज की इस वीडियो में मैं आपको class 10 Biology chapter 1 का दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बतलाने वाला हूं। और जैसा कि आप जानते ही होंगे, इस चैप्टर का नाम है jaiv prakram v poshan। क्या नाम है भैया? jaiv prakram v poshan नाम है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना किसी देरी के। तो शुरू करते हैं। तो शुरू करते ही पहला प्रश्न हम लोग के सामने आ रहा है, पोषण किसे कहते हैं? जीवों में होने वाली पोषण विधियों का उल्लेख करें। भैया पोषण किसे कहते हैं उसका परिभाषा लिख देंगे, और जीवन में जितने भी पोषण विधि है ना सबको उल्लेख कर देंगे, उसका ये परिभाषा लिख के समझा दिया जाएगा। ठीक है ना सर, लिखते हैं आंसर। तो आंसर लिखे पहले पोषण का परिभाषा, जीवों के द्वारा खाद्य पदार्थ ग्रहण कर उसका ऊर्जा के रूप में उपयोग करने की प्रक्रिया को पोषण कहते हैं। भैया समझिए, एक लाइन में शॉर्टकट आंसर है क्योंकि जब हम खाना खा लेते हैं तो वो पोषण नहीं है। खाना खाने के बाद उसका ऊर्जा के रूप में, कैसे भैया, ऊर्जा के रूप में हम प्रयोग कर लेते हैं तो वही क्या है, पोषण कहलाता है। एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे आपने सुबह सुबह रोटी सब्जी दाल भात खाया, आधा घंटे रेस्ट किए, उसके बाद पढ़ाई करने के लिए बैठ गए, आपका एनर्जी एकदम पाँच घंटे तक लगातार बना रहा है बना रहा और आप पाँच घंटे पढ़ाई किए, तो उसमें जो ऊर्जा हुआ ना, उसमें ऊर्जा लगता है ना, पढ़ाई करने में मेहनत लगती है ना, तो ऊर्जा के रूप में उसका प्रयोग किए किसका, खाना का, तो वही प्रक्रिया क्या है, पोषण है भैया, ठीक है ना। अब अगला देखिए भैया, अब उसके बाद इसका मतलब पोषण विधियाँ का उल्लेख करते हैं, जीवों में पाई जाने वाली पोषण विधियाँ। तो लिखिए, जीवों में पोषण मुख्यतः दो विधियों द्वारा होता है। तो कौन सा होता है भैया, तो स्वपोषण होता है और परपोषण होता है। आप दोनों का परिभाषा लिख देंगे। देखिए भैया, आपको लोग बहुत मेहनत करते हैं। स्वपोषण का परिभाषा लिखिए भैया, वैसी पोषण प्रक्रिया जिसमें कोई भी जीव अपना भोजन स्वयं संश्लेषित कर, करते हैं, किसी अन्य जीव पर निर्भर नहीं रहते, रहता है, स्वपोषण कहलाता है। जैसे भैया देखिए, कोई भी जीव जो अपना भोजन स्वयं बनाता है, स्वयं खाता है, किसी पर निर्भर नहीं है, किसी भी तरीके से, नहीं अस्थाई नहीं अस्थाई, किसी भी तरीके से निर्भर नहीं है, अपना भोजन स्वयं बनाता है, खाता है, पीता है, तो वो क्या है, स्वपोषण। जैसे हरे पेड़ पौधे, उसको आप जाते हैं खाना बनवाने के लिए, मदद करने के लिए नहीं जाते हैं, वो अपना भोजन स्वयं ना बनाते हैं, इसीलिए क्या है, स्वपोषण है। आप परपोषण देखिए, वैसी पोषण प्रक्रिया जिसमें कोई भी जीव अपने पोषण के लिए किसी दूसरे जीव के ऊपर अस्थायी या अस्थायी रूप से आश्रित रहते हैं, परपोषण कहलाते हैं। जैसे मानव, गाय, ठीक ना भैया। अब देखिए भैया, स्वपोषण और परपोषण किसके प्रकार थे, पोषण के प्रकार थे। अब है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, थोड़ा लंबा चौड़ा तो लिखना पड़ेगा। तो स्वपोषण के कोई प्रकार नहीं होते, ठीक है ना, लेकिन परपोषण के तीन प्रकार होते हैं, उसका भी उल्लेख करना होगा, क्योंकि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पाँच नंबर या प्रश्न है, पाँच नंबर चाहिए तो मेहनत तो करना पड़ेगा। तो चलिए लिख देते हैं परपोषण के तीन प्रकार। परपोषण तीन प्रकार के होते हैं। पहला मृतजीवी पोषण, तो इसका उत्तर लिखिए वैसी पोषण प्रक्रिया जिसमें कोई भी जीव अपना भोजन मृत जीव जंतुओं के शरीर से घुलित कार्बनिक पदार्थों के रूप में अपने शरीर के सतह से अवशोषित करते हैं, मृत मृतजीवी पोषण कहलाते हैं। भैया देखिए मशरूम देखे हैं आप लोग, देखे ही होंगे। गोबर छत्ता जिसको जो गोबर फैलाता है, इस तरह का आकार रहता है उसका। कैसे मैं बनाऊँ, हाँ मान लीजिए ये गोबर है, ठीक ना, ब्राउन कलर रहना चाहिए ना, ब्राउन, हाँ ये मतलब गोबर है, ठीक ना। हाँ उसके बाद यहाँ पे वाइट कलर का एक तो पौधा की तरह रहता है, ऐसे सीधा रहता है, सीधा सीधा ऐसे, और उसके माथे पे इस कलर का ऐसे ऐसे रहता है। देखिए ना आप लोग, हाँ इसी तरह का है। आप लोग समझदार है तो लोग समझ जाते हैं, वाह। इसी तरह गोबर छत्ता रहता है। वो क्या करता है, गोबर से अपना भोजन प्राप्त करता है। क्या गोबर जीवित प्राणी है? नहीं है, गोबर तो मृत प्राणी है, तो अपना भोजन उससे प्राप्त किया तो वह क्या हो गया, मृतजीवी प्राणी। मृत ये ऐसी पोषण जिस जिस जीव में पाए जाते हैं वो कौन सा होता है, मृतजीवी पोषी। और दूसरा है परपोषण के प्रकार में परजीवी पोषण, जिसका उत्तर लिखिए वैसी पोषण प्रक्रिया जिसमें कोई भी जीव दूसरे प्राणियों प्राणियों के संपर्क में अस्थायी या अस्थायी रूप से रहकर अपना भोजन प्राप्त करते हैं, परजीवी पोषण कहलाते हैं, जैसे गोल कृमि, हुकवर्म। देखिए भैया वैसे पोषण प्रक्रिया जिसमें कोई भी जीव दूसरे प्राणियों के संपर्क में अस्थायी या अस्थायी रूप से रहकर अपना भोजन प्राप्त करते हैं, जैसे गोल कृमि। भैया देखिए गोल कृमि क्या करता है, गोल कृमि प्राणियों के संपर्क में रहता है ना, तो कैसे करता है भोजन प्राप्त, अस्थायी रूप से। और देखिए हमारे ऐसा छोड़िए, गोल कृमि आपको समझ में नहीं आएगा तो ढील, माथे में ढील है ना, तो उसको आप खाना देते हैं क्या? नहीं देते हैं, ठीक ना। लेकिन वो फिर भी हमारे माथे में रह के हमारे शरीर से खून लेकर अस्थायी रूप से क्या करता है, जीवित रहता है। तो ये क्या हो गया, परजीवी पोषण, ठीक ना। अब देखते हैं प्राणी संपोषण क्या है भैया। तो वैसी पोषण प्रक्रिया जिसमें कोई भी जीव दूसरे प्राणियों की भोजन ग्रहण करने की विधि द्वारा अपना भोजन प्राप्त करते हैं, प्राणी संपोषण कहलाते हैं। जैसे मानव, मेढक, कुत्ता, बिलाई, हाथी, घोड़ा, ठीक है ना, बहुत है इसमें। मानव कैसे हुए, देखिए आप अपना भोजन खुद बनाते हैं नहीं ना। देखिए वो हम लोग ये खाना लाते हैं, किसका लाता है, किसका खाना लाता है, पेड़ पौधे से तोड़ के लाते हैं, वो उनका भोजन है, उनके भोजन द्वारा हम प्राप्त करते हैं। मेरी मम्मी खाना बनाती है, उनके भोजन द्वारा हम प्राप्त करते हैं। तो ये क्या हो गया, प्राणी संपोषण, ठीक ना भैया। अब देखिए अगला क्वेश्चन, ये सिंपल क्वेश्चन है, मैं कई बार बतला चुका हूँ। प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया को संक्षेप में समझाएं। ये बिल्कुल ही मतलब इसका उत्तर लिखिए, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए निम्न चार पदार्थों की आवश्यकता होती है। दीर्घ उत्तर या बढ़ा चढ़ा के लिखना होगा।
चार पदार्थों की आवश्यकता होती है। पहला कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा जल, तीसरा सूर्य प्रकाश और चौथा क्लोरोफिल। तब लिखिए प्रकाश प्रकाश संश्लेषण एक प्रक्रिया है जो हरे पेड़ पौधे के द्वारा क्लोरोफिल की उपस्थिति में सूर्य प्रकाश से ऊर्जा प्राप्त कर मिट्टी से जल तथा वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर अपना भोजन बनाते हैं तथा उत्पाद के रूप में ग्लूकोज क्या करते हैं तथा उत्पाद के रूप में ग्लूकोज, ऑक्सीजन एवं जल मुक्त करते हैं। इसी प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। इसी प्रक्रिया के द्वारा पौधे अपना भोजन प्राप्त पौधे अपना भोजन बनाते हैं या प्राप्त करते हैं। पर उसके बाद इसका देखिए समीकरण भी हम लिख दिए क्योंकि दीर्घोत्तरीय है। संपूर्ण प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को हम निम्नलिखित रासायनिक समीकरण द्वारा व्यक्त करते हैं या दर्शाते हैं। तो इसका क्या हो गया, C O two plus H two O, सूर्य प्रकाश क्लोरोफिल, बीच में एरो है भैया, अभी रुकिए कहीं जाना नहीं है। हाँ ये एरो है भैया, सूर्य प्रकाश बटा chlorophyll C six H twelve O six O two H two. भैया यहाँ पे जो देखिए ये सिक्स है, यहाँ पे भी सिक्स है, यहाँ पे भी सिक्स है, यहाँ पे भी ट्वेल्व। इस पे आपको ध्यान नहीं देना क्योंकि ये संतुलित करने के लिए लगाया गया है, आपको अभी ज़रूर लगाना है संतुलित करने के लिए। आप लोग संतुलित समीकरण और संतुलित समीकरण तो पढ़े ही होंगे ना केमिस्ट्री में, उसी तरह। थर्ड नंबर क्वेश्चन, एक प्रयोग द्वारा दर्शाइए कि प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल आवश्यक है। भैया इसको जरूर रट्टा मारिएगा। V V I, V V I है ये, वेरी वेरी भारी इम्पोर्टेंट है। अरे मजाक कर रहा हूँ, वेरी भारी इम्पोर्टेंट है, वेरी भारी नहीं, वेरी वेरी इम्पोर्टेंट। क्या भैया, वेरी वेरी इम्पोर्टेंट। एक एक तो लड़का था, इसका डेफिनेशन बनाया था वी वी आई का, कि इस वी से बनाया था we equal to भाभी, ठीक ना, और एक तो वी से बनाया था भौजी, ठीक ना, आई से इम्पोर्टेंट बोलता था भाभी भौजी इम्पोर्टेंट। कैसा लगा आपको ये, आप लोग ज़रूर मेरे कमेंट में बतलाएंगे। देखिए मस्ती से पढ़ने का मज़ा ही कुछ और होता है। थर्ड नंबर क्वेश्चन का आंसर लिखिए हुआ है, प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल आवश्यक है जिसे हम एक प्रयोग द्वारा प्रमाणित करेंगे, ठीक ना। उसको बाद एक लाइन छोड़ के लिखिए, प्रयोग के लिए आवश्यक सामग्री एक क्रोटोन का पौधा, बीकर में जल, अल्कोहल या स्पिरिट तथा आयोडीन है। तो आप प्रयोग लिख के लिखिए, सर्वप्रथम क्रोटिन की पत्ती की हरी और सफ़ेद चित्तियों को रेखांकित करेंगे। भैया क्रोटिन का जो पौधा होता है ना, क्रोटिन का, अब मान लीजिए पत्ती है, माना कि ठीक ना, ये पत्ती है तो यहाँ पे चित्ती रहता है, ये वाइट कलर का इसे चित्ती रहता है ऐसे, ब्लैक कलर का यहाँ पे, फिर वाइट कलर का यहाँ पे, फिर black black colour black colour का यहाँ पे, फिर वाइट कलर का यहाँ पे, ऐसे ही चित्ती रहता है, ठीक ना भैया। तो हम क्या करेंगे पहले अब उसको सब हम हरी हरी और सफ़ेद चित्तियों को रेखांकित करेंगे। वह ब्लैक नहीं रहता है, हरा रंग का रहता है। कैसा रहता है भैया? हरा रंग का, हरा रंग का चित्ती रहता है, इस कलर का चित्ती रहता है, ठीक ना। और वाइट कलर का, हरी और सफ़ेद चित्ती, ठीक ना। हरी और सफ़ेद चित्तियों को रेखांकित करें। एक पौधा होता है भैया, उसमें ब्लैक कलर का भी चित्ती रहता है, वही दिमाग में आ गया था, इसीलिए मैंने आपको बतला दिया, माफ़ कीजिएगा थोड़ा देर के लिए। हाँ, हरी और सफ़ेद चित्तियों को रेखांकित करेंगे। इसके बाद पत्तियों को बीकर में रखें, पानी में डालकर कुछ देर तक उबालें और उबालने के पश्चात उसे गर्म अल्कोहल या स्पिरिट में डाल दें। मैं देखिए समझिए, हमको हम लोग तो पहले हरी और चित्ती रंग वाली पत्तियों क्या किए, रेखांकित कर लिए, रेखांकित करके गोला लगा दिए उस पर किसी दूसरे कलर से। हाँ, उसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद पत्ती को बीकर में डाल देंगे। बीकर कैसा होता है जानते होंगे ना, बीकर इस तरह का होता है, लैब में नहीं देखते हैं, ये पानी हो गया, ये मतलब स्पिरिट हो गया, अल्कोहल हो गया, ये उजला रंग का जो भी घासा रहा है ये स्पिरिट, ठीक है ना। इसी तरह का बीकर होता है। मेरा ड्राइंग अच्छा नहीं है। इसी तरह का बीकर होता है, बीकर में डाल देंगे अब उसको और पानी में डाल कर कुछ देर तक उबालेंगे, ठीक ना। और उबालने के पश्चात उसे गर्म अल्कोहल या स्पिरिट में डाल देंगे, किसको, क्रोटन की पत्ती को, ठीक ना। और उसके बाद देखिए क्या बोले, उसे गर्म अल्कोहल या स्पिरिट में डाल देंगे। अब अब इस अल्कोहल वाले बीकर को वाटर बाथ में रख कर उबालें। अब इस अल्कोहल को क्या करना है, वाटर बीकर के वा, इस अल्कोहल वाले बीकर को, किसको, इस अल्कोहल वाले बीकर को वाटर बाथ में रखकर उबालें। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि अल्कोहल हरे रंग का होता है, होता जा रहा है। कैसा होता जा रहा है भैया, होता जा रहा है, क्योंकि पत्ती में मौजूद हरा वर्ण क्लोरोफिल पत्ती से निकलकर धीरे धीरे अल्कोहल में घुल जाता है। जब पत्ती रंगहीन अर्थात हल्के पीले रंग की या सफ़ेद हो जाए तो बीकर ठंडा होने के लिए छोड़ दे। क्या करना है भैया, अब ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। ठंडा होने के बाद पत्ती को अच्छी तरह से धो ले। इसके बाद उसे अलग पात्र में रखकर उस पर कुछ मात्रा में आयोडीन डाले, ठीक ना। अब आप पाएंगे कि हरी चित्ती वाली भाग गाढ़ी नी, नीला रंग का हो जाता है, परंतु पत्ती का सफ़ेद चित्ती वाला भाग नीला रंग का नहीं होता। निष्कर्ष, अब इससे क्या हमें सीख मिलती है भैया, अब वो लिखेंगे। क्या सीख मिली, लिखते हैं भैया।
निष्कर्ष, जहाँ पर सफ़ेद चित्तियाँ थी वहाँ पहले से ही क्लोरोफिल नहीं था, इसीलिए वहाँ का रंग नीला नहीं हुआ। इस प्रकार यह सिद्ध होता है कि क्लोरोफिल के बिना प्रकाश संश्लेषण नहीं हो सकता है। समझ गए भैया? अब फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखिए भैया क्या बोल रहा है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन में उसी तरह का है, प्रकाश संश्लेषण के लिए सी ओ टू आवश्यक है, इसे साबित करने के लिए एक प्रयोग का वर्णन करिए। तो भैया करते हैं प्रयोग का वर्णन। देखिए लिखिए, प्रयोग हेतु आवश्यक सामग्री, एक लंबी पत्ती वाला पौधा, चौड़ा मुंह वाला बोतल, ठीक ना, कास्टिक सोडा, अल्कोहल, आयोडीन तथा जल। ठीक है। अब इसका प्रयोग लिखिए, गमले में लगी लंबी पत्ती वाला पौधा दो दिनों तक अंधेरे में रख दे भैया, अनहरिया में रख दे के समझ दो दिन तक अनहरिया में रख देबै आ इसमें पौधे में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया नहीं हो पाएगी। भैया आप लोग जानते हैं प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के लिए सूर्य प्रकाश जरूरी है, जरूरी है और अनहरिया में रहते तो प्रकाश संश्लेषण होता ही नहीं है, इसमें प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया नहीं हो पाएगी और पत्तियों में स्टार्च नहीं बनेगा। कथी नहीं बनते भैया? पत्ती में स्टार्च नहीं बन पाते, समझ है ना? अरे बताओ, हाँ, पत्तियों में स्टार्च नहीं बनेगी, हाँ ठीक ना भैया, नहीं पर स्टार्च नहीं। अब एक चौड़े मुंह की बोतल से कास्टिक सोडा की थोड़ी मात्रा का सांद्र घोल ले ले। अब भैया कास्टिक सोडा का घोल बना के और में से कनी सांद्र घोल ल ले के सांद्र घोल ल लेबै आ बोतल के कॉर्क को बीचों बीच काट कर दो टुकड़ों में बांट दे और टुकड़ी के बीच पत्ती को इस प्रकार डाले कि ये पत्ती का आधा भाग बोतल के अंदर हो और पत्ती का आधा भाग बोतल के बाहर। भैया ये जी हम बतला रहे हैं तोरा बुक में वो पिक्चर देल पिक्चरों कहीं देखिए तो अच्छा समझ में तो बोतल के बाहर हो, आ, उपकरण की कुछ भाग और पत्ती का आधा भाग बोतल के बाहर हो, उपकरण के कुछ घंटों के लिए सूर्य की रोशनी में छोड़ दें। अब भैया एकरा जब बाहर एना कऽ देबै ने तब एकरा कुछ देर के लिए सूर्य के रोशनी में निकाल के छोड़ देबै, ठीक ना। सूर्य के रोशनी में निकाल के करीबन चार घंटों के बाद पत्ती को पत्ती को पत्ती को भैया एक एक क्या बोलते पत्ती को पत्ती को बोतल में बोतल से निकाल कर तोड़ ले तथा स्टार्च की मौजूदगी की जांच करें। इसके लिए पत्ती को पत्ती को अल्कोहल में थोड़ी देर तक उबाल ले। जब पत्ती रंगहीन हो जाए तब इसे पानी में घोलकर आयोडीन के घोल में डुबा दे। अब आप पाएंगे कि पत्ती का वह भाग जो बोतल के बाहर था वह गाढ़े नीले रंग का हो जाता है तथा जो भाग अंदर था वह हल्के पीले रंग का हो जाता है। इसका कारण यह है कि आयोडीन स्टार्च को नीला कर देता है। पत, ठीक ना। पत्ती का वह भाग जो बोतल के अंदर था वह नीला हो नहीं होगा क्योंकि पोटास का घो पोटास का घोल पोटास का घोल कार्बन डाइऑक्साइड को सोख लेता है, जिससे पत्ती के भीतर भा, भीतरी भाग स्टार्च नहीं बन पाता है। अतः इस प्रयोग से साबित होता है कि प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड आवश्यक है। समझ गए भैया?
समझ गए ना। आह, बहुत कष्ट है जीवन में। हाँ अभी सो के उठे आपके लोग, आप लोग के लिए वीडियो बना रहे हैं। हम पांचवा नंबर क्वेश्चन है, अमीबा का भोजन कहाँ, कितने मिनट का वीडियो है? मैं बाप रे, पंद्रह मिनट का वीडियो हो गया। हाँ, अमी पांचवा नंबर क्वेश्चन है, अमीबा का भोजन क्या है? हाँ, अमीबा का पोषण का वर्णन कर। भाई अमीबा का भोजन नंबर लिखे कि अमीबा में कैसे पोषण है सबके बारे में बतबै के। अभी तो ऐसे लंबा लंबा क्वेश्चन है, देखते रहिए तो बहुत लंबा लंबा क्वेश्चन। और एक उत्तर लिखी, अमीबा एक सरल प्राणी संपोषी जीव है। कैसे प्राणी प्राणी कैसा जीव है भैया? तो प्राणी संपोषी जीव है। ये अपना भोजन अपने कूटपाद की मदद से ग्रहण करता है। भैया अब अमीबा का कूटपाद का क्या कैसे देखिए, हम्म। मान ले भैया ई कूटपाद है भैया, देखिए ई जे होइ छै ने ई सब एने अमीबा के पिक्चर होइ छै भैया। अमीबा के पिक्चर तू केनाहितो बना सकै छै, ठीक ने। अमीबा का कोई निश्चित आकार नहीं, खाली गोलका बना दैये और ओहिमे कोन नहीं बने के चाही, मतलब ऐसे नहीं होइके चाही, ऐसे नहीं होइके चाही, कोन नहीं बने के चाही। और तोरा जैसे बनबै अमीबा के पिक्चर बना दे, ओकर जे बाहर में एगो कनि दुख संरचना निकलि जेतौ, देखी देखबै छी, वही देखी। हाँ ई सब जे निकलल रहै छै ने एकरे कूटपाद कहै छै। देखी ई पिक्चर हो गेलौ तोरा, आ ई सब जे छै ने इएह कूटपाद, समझलै। हाँ अब देखिए, अपने कूटपाद की मदद से ग्रहण करता अमीबा, अमीबा का भोजन शैवाल के छोटे छोटे टुकड़े, बैक्टीरिया, डायटम, अन्य छोटे कोशिकीय जीव तथा मृत कार्बनिक पदार्थ के छोटे छोटे टुकड़े इत्यादि। भैया ई सब जे रहे ने अमीबा के भोजन रहा है, इएह ओ खा के जिंदा रहा है। तब एहिमे लिखिए अमीबा में पोषण अंतर्ग्रहण, पाचन तथा बहिष्करण प्रक्रिया द्वारा पूर्ण होता है। कौन प्रक्रिया द्वारा भैया? बहिष्करण प्रक्रिया द्वारा पूर्ण होता है। अमीबा में भोजन के अंतर्ग्रहण के लिए कोई तो मुख जैसा कोई निश्चित स्थान नहीं होता है, बल्कि यह शरीर के सतह से ए, किसी किसी भी स्थान हो सकता है। वह शरीर के कोनो स्थान से अमीबा भोजन अंदर लऽ सकै है, समझ गेली। बस इतना रही क्वेश्चन में। हमें अगला क्वेश्चन देखिए, ई बहुत लंबा क्वेश्चन है, बहुत लंबा क्वेश्चन है। आप कनी रे सुतबो तो सोच रही नहीं सुतबो अभी, बाप रे। देखिए क्वेश्चन की ऐसे, हाँ क्वेश्चन है, मनुष्य के आहार नाल की रचना का वर्णन करे। तो उत्तर देखिए, मनुष्य के मनुष्य एक कुंडलित रचना है। मनुष्य के आहार नाल का कैसा रचना होता है? मनुष्य आहार नाल एक कुंडलित रचना है जिसकी लंबाई आठ से दस मीटर तक की होती है।
कते दूर के लंबाई होइ छै भैया? आठ से दस मीटर तक के हो सके। बच्चा में कनि कम होते है, बुढ़वा में मतलब जुअनका में कनि ज़्यादा होते, जवानी में ज़्यादा होइ छै, समझ गेलै। तो की होती है, यह मुख गुहा से शुरू होकर मलद्वार तक फैली होती है। आहार नाल के विभिन्न भागों की संरचना तथा उनके कार्य निम्नलिखित है। पहला देखिए, पहला मुख गुहा, तो मुख गुहा आहार नाल का पहला भाग होता है। यह ऊपरी तथा निचली जबड़े से घिरी घिरी होती है। मुख गुहा को बंद करने के लिए ऊपरी तथा निचली मांसल होठ होती है, ठीक ना। बंद करने के लिए कैसी देखो हो, होठ है अपना के पास, जेना को अम चुप हो गई आ तो मुँह खुलल है, है ना। आप देखिए तो तू उम बोली तो उम बोलबै तो ना मुँह बंद हो जेतौ, उम नहीं उम जैसे नाक से आवाज़ निकले ना तो मुँह बंद हो जाए, समझलै। वएह ओकरे होठ कहै छै। होठ होइ छै ऐसन रे, ऐसन नहि होइ छै। आ मुँहसँ ऊपर एना जब बोलै छियै तऽ एना चुप चुप एनो एनो से जाए, एनो से आबै, एनो से आबै। मान ले ई मुँह छौ, ठीक ने, एना एना होठ होते हैं, ठीक ना। आ मुख गुहा में जीभ तथा दांत भी पाए जाते हैं। मुख के मुँहे के अंदर नहीं तोरा जीभो जैसे आ मतलब आ, आ अथी आर नहीं करै छै, ओ जेना मतलब कोई भी सामान खाइ छै तऽ बढ़िआँ तऽ आह, ठीक ना। और कोई घटिया तऽ उह कैसन सामान देलखिन तऽ स्वाद कैसे पता चले, जीभे से ने। और दांत जैसे हम लोग टुकड़ा टुकड़ा कऽ दै छियै। अब देखिए भाई जीभ, जीभ है तो जीभ के बारे में थोड़ा लिख दै हैं। तो लिखिए, जीभ मुख गुहा के फर्श पर स्थित एक मांसल रचना होती है। जीभ के ऊपरी सतह पर कोई छोटे छोटे अंकुर होते हैं जिन्हें स्वाद कलियां कहते हैं। तथा मुख गुहा बत्तीस, मुख गुहा में कितने दांत हैं? तो मुख गुहा में बत्तीस दांत होते हैं और तीन जोड़ी लाल ग्रंथियां पाई जाती है। अब ग्रसनी में लिखी भाई स्पीड में बतबा दे कियाकि बहुत टाइम लग गेलै हन, अब स्पीड में बता दै छियै। ग्रसनी में लिखी मुख गुहा का पिछला भाग ग्रसनी कहलाता है। इसमें दो छिद्र होते हैं, पहला निगल द्वार जो आहार नाल के अगले भाग में खुलता है, दूसरा कंठ द्वार जो श्वास नली में खुलता है। अब देखिए कंठ द्वार, कंठ द्वार के आगे एक पट्टी जैसी रचना होती है जो एपिग्लोटिस कहलाती है। मनुष्य जब भोजन करता है तब यह पट्टी कंठ द्वार को ढक देती है, जिससे भोजन श्वास नली में नहीं जा पाता है। बोले ग्रास नली मुख गुहा से लार, मुख गुहा से लार से सना हुआ भोजन निगल द्वार के ग्रसनी ग्रास नली में पहुंचता है। भोजन के पहुंचते ही ग्रास नली की दीवार में तरंग की तरह संकुचन या सिकुड़न और स्थिलन का फैलाव शुरू होता है, जिसे क्रमाकुंचन कहते हैं। इसके बाद ग्रासनली से भोजन आमाशय में पहुंचता है। आमाशय की होइ छै, यह एक चौड़ी थैली जैसी रचना होती है जो उदर गुहा के बाईं ओर से शुरू होकर अनुप्रस्थ दिशा में फैली होती है। आमाशय का अग्रभाग कार्डियक तथा पिछला भाग पाइलोरिक भाग कहलाता है तथा इनके बीच एक कुंडली फुंडिक भाग होता है।
ठीक ना। फंडिक भाग कहलाता है, इस बीच के भाग को फंडिक भाग कहते हैं। इससे अमाशय ग्रंथि, इसमें अमाशय ग्रंथि या जठर रस का निर्माण होता है। जठर रस में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाए जाते हैं, जकर सूत्र एच सी एल होइ छै, समझलै ने। कथी होइ छै भैया? एच सी एल होता है। एच सी एल के भैया हम एच सी एल के द्वारा सक्रिय पेप्सिन एंजाइम बनता है जो प्रोटोन को पेप्टोन में बदल देता है। अब छोटी आंत देखिए, छोटी आंत आहार नल का सबसे लंबा भाग लंबा भाग होता है, जिसकी रचना बेलनाकार जैसी होती है। आहार नाल के इसी भाग में पोषण का भोजन का पूर्ण पाचन होता है। इसकी लंबाई लगभग छः मीटर तथा चौड़ाई अढ़ाई सेंटीमीटर, ठीक है ना। लंबाई कितने? छः मीटर तथा चौड़ाई अढ़ाई सेंटीमीटर होइ छै। होती है। छोटी आंत तीन भागों में बटी होती है, ग्रहणी, जेजुनम तथा इलियम। पचे हुए भोजन का अवशोषण छोटी आंत के इलियम भाग में होता है। छोटी आंत में भोजन का पाचन अग्न्याशय रस तथा आंत्र रस आंतरस्य आंत्र रस के द्वारा होता है। बड़ी आंत में लिखी छोटी आंत आहार नाल के अगले भाग में बड़ी छोटी आंत आहार नाल के अगले भाग बड़ी आंत में खुलती है। बड़ी आंत दो भागों में बटा होता है होता है। ये भाग बेलन ये भाग कोलन तथा मलाशय या रेक्टम कहलाते हैं। छोटी आंत तथा बड़ी आंत के जोड़ पर एक छोटी नली होती है जिसे सीकम कहते हैं। कोलन तीन भाग कोलन तीन भागों में बटा होता है। कथी है? ऊपरीगामी कोलन, ऊपरीगामी कोलन, दूसरा अनुप्रस्थ कोलन, तीसरा अधोगामी कोलन, ठीक ना भैया। हम देखिए अधोगामी कोलन रेक्टम में खुलता है जो अंत में मल द्वार के द्वारा शरीर से बाहर खुलता है। आ, इस प्रकार आहार नाल की सारी रचना पूर्ण होती है। सतवां क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मनुष्य के आहार नाल में पाचन की क्रिया का वर्णन करें। देखिए मनुष्य में पाचन क्रिया मुख गुहा से प्रारंभ होती है और बड़ी आंत के अंत अंत भाग मल द्वार तक समाप्त हो जाती है। पाचन हुआ प्रक्रिया, पाचन हो तो पाचन का प्रक्रिया परिभाषा लिख दे पहले। पाचन हुआ प्रक्रिया जिसमें भोजन के यांत्रिक और रासायनिक रूप से छोटे छोटे घटकों में विभाजित कर दिया जाता है, जो उपचयन क्रिया कहलाती है। पाचन की क्रिया पाचन तंत्र के माध्यम से संपन्न होती है। अब लिखिए लार, लार में उपस्थित टाइलिन एंजाइम भोजन के स्टार्च को माल्टेज कहीं भैया माल्टेज में एक बदल देता है। इसके बाद भोजन ग्रास नली से होते हुए आमाशय में आ जाते हैं। आमाशय की भीतरी सतह पर जठर ग्रंथियों से जठर रस का स्राव होता है, जिसमें एच सी एल पेप्सिन तथा रेनिन नामक पदार्थ पाए जाते हैं। एच सी एल मतलब हाइड्रोक्लोरिक एंजाइम, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एंजाइम के साथ क्रिया एंजाइम क्रिया को तीव्र करता है तथा भोजन के साथ आने वाले बैक्टीरिया को नष्ट करते हैं, अर्थात एच जीवाणु नाशक का कार्य करता है। छोटी आंत में भोजन का पूर्ण पाचन होता है। छोटी आंत का सबसे लंबा भाग होता है। इसके तीन भाग होते हैं, ग्रहणी, जेजुनम, इलियम। तो ग्रहणी में भोजन के साथ पित्त, अग्नाशय तथा इंसुलिन आकर मिलते हैं। भोजन का भोजन के पाचन क्रिया में मदद करते हैं। छोटी आंत में भोजन का पाचन करने का पचे हुए भोजन का अवशोषण इलियम बिलाई इलियम की बिलाई द्वारा होता है। बिलाई के भाई इलियम में पायल जाए, समझ और अपचा भोजन इलियम से बड़ी आंत में आता है। यहाँ अतिरिक्त जल के अवशोषण होता है तथा अंत में अपचा भोजन मल के रूप में अस्थायी तौर पर रेक्टम में संचित होता है, जो समय के अनुसार मल द्वार के रास्ते बाहर निकल जाता है। इस प्रकार पाचन की प्रक्रिया पाचन की क्रिया पूर्ण होती है। एवं आठवां नंबर क्वेश्चन तोरा खुद से बनबे को पिक्चर बनबे को तोरा बुक में बनल गेलो, हमहूँ एगो पिक्चर बनेलियै से कनी देख लही तो कैसन है भैया। देखिए तोरा बुक में देल छौ, ठीक ना, तोरा ई पिक्चर के बना दै को, ठीक ना। धन्यवाद आइ के लिए। कहाँ गेलै रे? हाँ बाप रे, एते मिनट के वीडियो तोरा के देखबै पच्चीस मिनट के वीडियो बढ़िया लगतो तो लाइक करिए, लाइक ठोक दे, लाइक करे के नहीं, और सब्सक्राइब कर दे दोस्त दोस्तों के साथ शेयर। हम जाइ छियौ कनि पेशाब पैखाना आर करबो, सुबह सुबह उठि के वीडियो बनेलियौ हन।